Ramgarh उपचुनाव के बारे में। सबसे पहले तो बता दूं रामगढ़ उपचुनाव हो क्यों रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि ममता देवी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस आईएनसी या फिर कांग्रेस बोल सकते हैं, इस पार्टी से थी और इनको सजा सुनाई गई गोलीकांड में। और इसके बाद जब इन्हें सजा सुनाई गई, किसके द्वारा सजा सुनाई गई? हजारीबाग कोर्ट के द्वारा सजा सुनाई गई। तो इन्हें जो है दो साल से ज़्यादा सजा दी गई, जिसके वजह से जो है इनका विधायकी रद्द कर दिया गया। अब विधायकी रद्द हो गया तो होगा यहाँ पे उपचुनाव। और उपचुनाव कब होगा तो बात करें डेट्स की, तो डेट्स की अनाउंसमेंट जो है election commission of India के द्वारा कर दी गई है। और ये जो चुनाव होगा ये 27 फरवरी को होगा और इसकी काउंटिंग होगी 2 मार्च को, ध्यान रखना है। और अभी तक झारखंड में कितने उपचुनाव हो गए हैं तो 4 उपचुनाव हो चुके हैं। कहाँ कहाँ हो चुके हैं? सबसे पहला बात करें दुमका में, दुमका में उपचुनाव हो चुका है, जहाँ पे आपको बता दें हेमंत सोरेन जी जीते थे, लेकिन उन्होंने जो है बरहेट से अपना विधायकी जारी रखा और उसके बाद दुमका से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसके बाद यहाँ पे हेमंत सोरेन जी के छोटे भाई बसंत सोरेन को विधायक बनाने के लिए जेएमएम ने उतारा और फिर जीत दर्ज की हेमंत सोरेन जी ने। उसके बाद बात करें दूसरा जो विधायकी का जो इलेक्शन हुआ उपचुनाव, वो बेरमो में हुआ। बेरमो में यहाँ से विधायक थे राजेंद्र सिंह और राजेंद्र सिंह का हो गया डेथ। इसके बाद उन्हीं के पुत्र जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह, आप लोग जानते होंगे, बेरमो से विधायक बने। तीसरा बात करें मधुपुर, तो मधुपुर में आप सभी को पता होगा यहाँ पर से जो अल्पसंख्यक कार्य मंत्री थे हाजी हुसैन अंसारी, इनका डेथ हो गया था। हाजी हुसैन अंसारी का डेथ हो गया था। इसके बाद इन्हीं के पुत्र हफीजुल अंसारी, क्या नाम है? हफीजुल अंसारी, ये जो है वहाँ से विधायक बने। और चौथे नंबर पर बात करें तो अभी कुछ दिन पहले ही हुआ था मांडर में, मांडर उपचुनाव में जो बंधु तिर्की, ये भी आपका वहाँ पर से सजा पाए थे और इसके वजह से जो है इनकी विधायकी रद्द कर दी गई थी। और इन्होंने अपनी पुत्री जिसका नाम है शिल्पा नेहा तिर्की, शिल्पा नेहा तिर्की को यहाँ पर से विधायक बनाया अपनी पुत्री को। ध्यान रखिएगा सभी जगह जो है ये जो चार जगह है ये उपचुनाव हुए हैं। अब जो है अगला उपचुनाव होगा रामगढ़ में। रामगढ़ के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो रामगढ़ का फॉर्मेशन हुआ था 12 सितंबर 2007 को, ये ध्यान रखना है। रामगढ़ झारखंड का एकमात्र छावनी एरिया है। छावनी एरिया मतलब जो कैंट होता है, आर्मी कैंट, वो एरिया है, ध्यान रखिएगा। और ये जो छावनी एरिया है ये डायरेक्ट कंट्रोल में होता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के, जो ministry of defence government of India होता है उसके अंडर में होता है, ये भी ध्यान रखना है। और जो भी ज़मीन, ध्यान रखिएगा ये C N T S P T वाला से रिलेटेड है, जो भी ज़मीन जो सीधे केंद्र सरकार के रक्षा मंत्रालय में सैनिकों के लिए रिजर्व होता है उसको बोलते हैं केसर ए हिंद, केसर ए हिंद ज़मीन, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। जो केसर ए हिंद ज़मीन है वो सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रक्षा मिनिस्ट्री, जो आपका डिफेंस मिनिस्ट्री होता है, उसके अंडर में आता है। तो इस तरह से कई सारी चीज़ें जो है आप लोग को यहाँ पे पता लग गई, सारे जो है एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।
और इसके बाद रामगढ़ की बात करें तो रामगढ़ से इसका बहुत हिस्ट्री में जो है रामगढ़ का जिक्र मिलता है। और ध्यान रखिएगा जरासंध नाम का एक राजा और इसके साथ ही साथ नंद वंश आप लोगों ने पढ़ा होगा मगध में, तो यहाँ पर का राजा महापद्मानंद, ठीक है, इनका भी संबंध रामगढ़ से रह चुका है। साथ ही साथ जैन धर्मावलंबियों के लिए भी रामगढ़ एक इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है। तो इस तरीके से रामगढ़ का इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा है और 2007 में जो है इसे अलग किया गया था एक नए जिला के रूप में, तो ये भी ध्यान रखना है। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं हम लोग इलेक्शन की, तो ये भी मैं आप लोगों को बता दूँ कि भारत के तीन और राज्य में इलेक्शन होंगे। किसमें किसमें? तो ये इलेक्शन होंगे त्रिपुरा में, मेघालय में और नागालैंड में। तो इसकी भी हम लोग थोड़ी सी यहाँ पे डिस्कशन कर ही लेते हैं। तो इलेक्शन की बात करें तो त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड, इसमें अगर विधानसभा सीटों की बात करें तो इन सभी में जो है साठ साठ सीट हैं। कितने सीट हैं? साठ साठ सीट हैं। उसके बाद बात करते हैं इंपॉर्टेंट पार्टी की, तो त्रिपुरा में ध्यान रखिएगा अभी सरकार है बीजेपी की, बीजेपी की सरकार है। और सीएम कौन है? सीएम है मानिक साहा, मानिक साहा सीएम है। मेघालय की बात करें तो मेघालय में जो सरकार है अभी एनपीपी की है। एनपीपी मतलब कि नेशनल पीपुल्स पार्टी। ध्यान रखिएगा इसके संस्थापक थे पी वाई संगमा और अभी जो सीएम है वो है कौन है? कोनराड संगमा। कोनराड संगमा, ये भी ध्यान रखिएगा। और ये जो एनपीपी है ये नेशनल पार्टी है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। कैसी पार्टी है? नेशनल पार्टी है। और ये नॉर्थ ईस्ट की एकमात्र नेशनल पार्टी है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। अब उसके बाद की बात करते हैं हम लोग नागालैंड की। नागालैंड की बात करें तो सबसे पहले नागालैंड में साठ सीट है, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ की इंपॉर्टेंट पार्टीज़ की बात करें तो अभी जो यहाँ के सीएम हैं वो है एनडीपीपी पार्टी से और उनका नाम क्या है? नेफ्यू रियो। ये आपको ध्यान रखना है, नेफ्यू रियो, ठीक है। और एनडीपीपी का फुल फॉर्म होता है नेशनल डेमोक्रेटिक पीपुल्स पार्टी। कौन सा party? National democratic people's party. तो ये आपको ध्यान रखना है। नेफ्यू रियो अभी यहाँ के सीएम है, ये भी ध्यान रखना है। और हम लोग बात करते हैं अगर नागालैंड की, तो इसकी स्थापना हुई थी सोलहवें राज्य के रूप में उन्नीस सौ तिरसठ में, ध्यान रखना है उन्नीस सौ तिरसठ में। और आपका त्रिपुरा और मेघालय की बात करें तो इन दोनों का फॉर्मेशन हुआ था इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो आप लोगों ने देखा एक ही टॉपिक से कितने सारे पॉइंट्स बनाए जा सकते हैं और एग्जाम किस किस तरीके से कौन कौन टॉपिक के ऊपर पूछे जा सकते हैं। सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, इसको जरूर लिख ले, आप लोगों को रिवाइज करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका होगी इस सेशन की। अब चलिए हम लोग बात।